नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं और जिस वीडियो पर मैं रिएक्ट करने जा रहा हूं वो वीडियो है वर्ल्ड अफेयर्स का, प्रशांत जी का है, prashant dhawan सर का, और इसका टाइटल है US hits Pakistan with 55 million dollar penalty after Putin Imran Khan meeting during Ukraine war. तो यानी कि जैसे ही इमरान खान मुलाकात कर रहे थे उधर पुतिन से, इधर अमेरिका ने जो है वो 55 मिलियन डॉलर की पेनल्टी जो है वो पाकिस्तान पर ठोक दी है। अब क्या है ये पूरा मामला, तो प्रशांत जी बहुत शानदार तरीके से समझाते हैं, तो चलिए देखते हैं।
नमस्कार, वेलकम टू वर्ल्ड अफेयर्स। मैं हूं prashant dhawan। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe to world affairs. Imran Khan Ukraine Russia war के बीच में रशिया चले गए पुतिन से मिलने के लिए और ये मीटिंग इनके लिए बहुत ही महंगी पड़ी है क्योंकि यूएसए ने पाकिस्तान के सरकारी बैंक को 55 मिलियन डॉलर की पेनल्टी लगा दी है और ये बस शुरुआत है, ये बस शुरुआत है। इन द फ्यूचर ऐसी पेनल्टीज और भी बहुत सारे पाकिस्तानी बैंक्स को लग सकती है। नाउ डिस्कस करते हैं इशू क्या है, मगर सबसे पहले बेसिक जान लो। अभी के लिए जैसे आप जानते हैं कि यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध चल रहा है। रशिया लगातार बॉम्बिंग कर रहा है यूक्रेन की और पॉसिबिलिटी है कि रशिया आज नहीं तो कल कोई बड़ी अनाउंसमेंट कर दे अपने कैप्चर्ड एरिया को लेकर। इस दौरान पाकिस्तान के पीएम जाते हैं मॉस्को में व्लादिमीर पुतिन से मिलने के लिए। ऑब्वियसली मैं यहाँ पर यह बोल दूं, इमरान खान ने सोचा नहीं होगा कि जिस टाइम पर इनकी विजिट शेड्यूल करी गई है उसी टाइम पुतिन अटैक कर देंगे यूक्रेन को। तो किस्मत मैं कहूंगा इमरान खान की काफी खराब है, मगर फिर भी इमरान खान ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी कि एक बार को रशिया से उधार मिल जाए, रशिया काफी हद तक पाकिस्तान की तरफ हो जाए। But unfortunately for Imran Khan इनके सारे अटेम्प्ट्स फेल कर गए। ना पहली बात तो आप पूछेंगे मैं क्यों कह रहा हूं कि इमरान खान ने कोशिश करी। देखिए कोशिश यहाँ पर आप देख पाएंगे, कोशिश का एग्जाम्पल आपके सामने है, ये फोटो आप नोटिस करेंगे कोई यहाँ पर लंबा सा टेबल नहीं लगा हुआ, पुतिन प्रॉपरली हाथ मिला रहे हैं इमरान खान के साथ, जबकि इससे पहले इमैनुअल मैक्रों फ्रांस के प्रेसिडेंट आए, टेबल लगा दिया गया, दोनों लीडर्स काफी बड़े डिस्टेंस में बैठे थे। सेम किया गया जर्मनी के चांसलर के साथ। इवन ईरान के प्रेसिडेंट भी रसासी जब रिसेंटली गए थे रशिया में, तब इनको भी डिस्टेंस पे बिठाया गया। रीजन यहाँ पर यह था कि इन तीनों वर्ल्ड लीडर्स ने इस तरीके से रशियन डॉक्टर्स द्वारा किया गया पीसीआर टेस्ट करवाने से मना कर दिया था। तो इमरान खान गए यहाँ पर रशिया में, रशियन डॉक्टर ने कहा कि नाक में डालूंगा, इमरान खान ने कहा चलो डाल लो, टेस्ट करवाया, मोस्ट प्रॉब्ली नेगेटिव यहाँ पर आया होगा और उसके बाद इनको अनुमति मिली कि आप व्लादिमीर पुतिन के साथ प्रॉपरली बैठ सकते हैं, फोटोज खिंचवा सकते हैं। नाउ इमरान खान को यहाँ पर उम्मीद ये थी कि ये इतना कुछ कर रहे हैं तो पुतिन कुछ ना कुछ इनको लोन में कुछ देंगे, कुछ इनको बड़ा ऑफर देंगे, मगर पुतिन बिल्कुल कोल्ड हार्टेड थे। पुतिन ने ऑलमोस्ट यहाँ पर ऐड किया है एज ए पाकिस्तान एग्जिस्ट ही नहीं करता, अब कोई यहाँ पे इवन लोन का भी ऑफर रशिया ने नहीं दिया, जबकि पाकिस्तानी मीडिया को सबसे बड़ी उम्मीद यहाँ पर यही थी कि पाकिस्तान को तीन बिलियन डॉलर का लोन मिलेगा फ्रॉम चाइना। अगेन ये आपके सामने पाकिस्तान न्यूज़ पोर्टल है, द न्यूज़ इंटरनेशनल, तो ये लोग खुद कह रहे हैं कि पाकिस्तान को उम्मीद यहाँ पर ये थी कि तीन बिलियन डॉलर का लोन मिलेगा फ्रॉम चाइना। उसके अलावा दो बिलियन डॉलर का ये लोग लोन चाहते थे फ्रॉम रशिया एंड कजाकिस्तान। इसमें मोस्ट प्रॉब्ली रशिया से एक से लेकर डेढ़ बिलियन डॉलर, मतलब रफली आप कह लीजिए दस हजार करोड़ का उधार चाहता था पाकिस्तान। कुछ यहाँ पर उधार पाकिस्तान को नहीं दिया गया। नाउ इसके बाद मुझे सबसे अजीब चीज़ लगी इस मीटिंग के बारे में कि कोई जॉइंट स्टेटमेंट नहीं थी। अब यहाँ पे आप कहेंगे व्हाई डज दैट मैटर, ये कोई खास बात होती है क्या? देखो, इंटरनेशनल रिलेशंस को आप अगर प्रॉपरली फॉलो करते हैं इन एन एकेडमिक पर्सपेक्टिव, तो आपने नोटिस किया होगा कि जब भी दो वर्ल्ड लीडर्स मिलते हैं, इनकी मीटिंग होती है, उसके बाद एक जॉइंट स्टेटमेंट दी जाती है। लीडर्स इस तरीके से खड़े होते हैं, एक डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करते हैं दुनिया को, ये देखिए हम मिले, बातचीत हुई और ये जो पॉइंट्स हैं ये हम दुनिया के सामने रख रहे हैं। मगर इमरान खान के केस में कोई जॉइंट स्टेटमेंट यहाँ पर नहीं दी गई। मैंने पर्सनली, मुझे याद नहीं आ रहा आखिरी बार मैंने ऐसा कब देखा हो कि एक वर्ल्ड लीडर इतने सालों के बाद, बताया जा रहा है कि दो दशकों के बाद एक पाकिस्तानी पीएम गया रशिया में, इतने लंबे समय के बाद विजिट करी, उसके बाद भी कोई भी जॉइंट स्टेटमेंट यहाँ पर निकल के नहीं आई। जबकि लास्ट टाइम आप अगर देखो पुतिन जब इंडिया में आए थे तब एक प्रॉपर जॉइंट स्टेटमेंट इशू करी गई थी। तो इससे देखिए साफ पता लगता है रशिया ने पाकिस्तान को दूर रखा है। पाकिस्तान ऑब्वियसली अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है थैंक्स टू चाइना कि कुछ इनके रिलेशंस बिल्ड हो जाएं विद रशिया, मगर रशिया भी आज के समय ये बात समझता है कि जियोपॉलिटिकली इंडिया इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है, तो रशिया ने भी पाकिस्तान को डिस्टेंस पे रखा है। नाउ सिंस
अच्छा, मुझे भी बड़ी हैरानी हुई क्योंकि आपको याद होगा कि जब पुतिन आए थे भारत तो वो बहुत शॉर्ट टर्म के लिए आए थे, मतलब ऐसे नहीं गए थे कि इतने लंबे टाइम के लिए आप 24 घंटे या 48 घंटे के लिए आप जा रहे हो आ, किसी देश में, बहुत शॉर्ट टाइम के लिए आए थे। उसके बाद भी ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी हुई और इनफैक्ट अभी देखिए, अभी यूक्रेन वॉर पे पीएम मोदी और पुतिन की बात हुई अभी कुछ घंटों पहले, और तब भी उसके बाद भी इंडिया की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी हुई कि भाई ऐसी बातें हुई हैं, पुतिन से बात की है, ये डीब्रीफिंग हुई उसमें सारी। अब आप सोचिए इसके बाद इमरान खान और रशिया के प्रेसिडेंट जब मिले तो ऐसी कोई स्टेटमेंट जारी नहीं हुई। आप इसी बात से समझ सकते हैं कि प्रॉब्लम तो चल रही है कुछ ना कुछ, इतना आसान नहीं है जितना पाकिस्तानी मीडिया या पाकिस्तान के लोग समझ रहे हैं, ये इतना आसान नहीं है।
यहाँ पर कोई जॉइंट स्टेटमेंट नहीं थी। मीटिंग में बेसिकली डिस्कस किया क्या है, मतलब कि इमरान खान और पुतिन ने बातचीत किस इशू पर करी है, वही बात दोनों सरकारों ने मिलकर डिक्लेयर करी नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है पाकिस्तान में जो एक गैस पाइपलाइन बननी थी जिसमें रशिया भी निवेश करने वाला था, इस पर भी कोई मेंशन नहीं हुआ होगा, ये भी यहाँ पर गायब था। बहुत ही अजीब सी विजिट थी आप अगर देखो। नाउ इमरान खान इतने अजीब से टाइम में एक वॉर के समय रशिया में गए, मीटिंग करी, ना उधार मिला ना ज्वाइंट स्टेटमेंट मिली, कुछ यहाँ पर बेसिकली पॉजिटिव एक निष्कर्ष निकल के नहीं आया।
फिर जब ये वापस आ रहे थे तब यूएसए ने वार्निंग आ गई। यूएसए ने कहा कि हम देख रहे हैं आप क्या कर रहे हो। जब रशिया अग्रेशन दिखा रहा है यूक्रेन के अगेंस्ट, तुम व्लादिमीर पुतिन के साथ खड़े होकर हाथ मिलाते हो। यूएसए ने लिटरली यहाँ पर कह दिया we are certainly aware of Imran Khan visit to Moscow, और ये यहाँ पर कहा कि हमारी जो पोजीशन है यूक्रेन के इशू को लेकर हमने कन्वे कर दी है पाकिस्तान को। ये स्टेटमेंट आई, अपने आप में काफ़ी अग्रेसिव स्टेटमेंट है। उसके बाद कुछ ही घंटों में ये भी न्यूज़ आ जाती है कि पाकिस्तान का जो एक बहुत ही बड़ा सरकारी बैंक है उसकी न्यूयॉर्क ब्रांच पर 55 मिलियन डॉलर का फाइन लग चुका है। और इशू क्या है? मनी लॉन्ड्रिंग का। ये बहुत डेंजरस है, मैं आपको बताता हूँ इसका रिलेशन एफएटीएफ से कैसे है। मगर अगेन यहाँ पे आप देख पाएंगे पाकिस्तान का ही न्यूज़ पोर्टल है NBP। NBP है जी National Bank of Pakistan. ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की एक बहुत ही बड़ी सब्सिडरी है। मान लो जैसे कि इंडिया में ना State Bank of India, State Bank of India की मान लो कोई सब्सिडरी होती, उसी से जुड़ा हुआ कोई बैंक होता, उस पर अगर यूएस इतना बड़ा फाइन लगा रहता, कितनी बड़ी न्यूज़ बनती है अपने आप में। तो पाकिस्तान के साथ यही हुआ है। और अगेन टाइमिंग मैटर करती है। आप ये नहीं कह सकते कि बस कोइंसिडेंस है कि जब इमरान खान रशिया में गए तब ये न्यूज़ सामने आती है। और अमेरिकन मीडिया भी इसको ओपनली पब्लिश करता है, Wall Street Journal, New York Times, सब ने यहाँ पर इसके बारे में लिखा है और प्रॉपरली जर्नलिस्ट ने कोरिलेट भी किया है कि डेफिनेटली यूएसए ने पाकिस्तान को पनिश किया है। अब यहाँ पर मैं ये ऐड कर दूं कि कुछ लोग जो लिख रहे हैं इस न्यूज़ के बारे में ऑनलाइन, उन लोगों ने ये लिखा है कि जी फाइन 20 मिलियन डॉलर का है या फिर 30 मिलियन का है। तो मैं ये बता दूं दोनों पार्टियां ठीक है, मगर दोनों पार्टीज की इंफॉर्मेशन अधूरी है, क्योंकि टोटल जो फाइन है ये 55 मिलियन का है, 35 मिलियन डॉलर का फाइन लगाया है New York State Department of Financial Services ने। उसके बाद 20 मिलियन डॉलर का फाइन लगाया है Federal Reserve Board ने। वाह, इतने बड़े बड़े काम करता है पाकिस्तान कि खुद Federal Reserve Board अलग से कहता है कि फाइन लगाओ यहाँ पर। और रीज़न क्या है? रीज़न बहुत शर्मनाक है। यूएस की गवर्नमेंट, इनकी अथॉरिटीज़ यहाँ पर कह रही है कि पाकिस्तान के बैंक की जो यहाँ पर ब्रांच है न्यूयॉर्क में, यहाँ पर कई एक्टिविटीज़ हैं जिससे संकेत मिलते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग यहाँ पर की जा रही है। मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए प्रॉपर जो रूल्स बनाए गए हैं ये बैंक्स इनको फॉलो नहीं करते। और बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा अग्रेसिव लैंग्वेज में जो पाकिस्तान का सरकारी बैंक है इसकी आलोचना करी गई है। अब यहाँ पर आप कहेंगे तो ये पाकिस्तान का बैंक है, ये यूएसए में क्या कर रहा है? देखिए कई बैंक होते हैं सरकारी बैंक, उनकी ओवरसीज ब्रांचेज आपको मिलेगी। फॉर एग्जांपल एसबीआई की आपको ब्रांच मिलेगी यूएस में, चाइना में, रशिया में, दुनिया भर में आपको ब्रांचेज मिलेगी। उसी तरीके से वेरियस इंडियन बैंक्स हैं, उनकी ओवरसीज आपको ब्रांचेज मिलेगी। It is very normal. Now जो ये National Bank of Pakistan है, यहाँ पर ये अज्यूम मत कर लेना कोई बहुत बड़ा बैंक है कि न्यूयॉर्क में भी इसकी ब्रांच है, ऐसा कुछ नहीं है। कंपैरिजन के लिए ये मान लो National Bank of Pakistan का जो टोटल रेवेन्यू रहता है ऑन एन एवरेज ये रहता है 500 से लेकर 600 मिलियन डॉलर के आसपास। इसके कंपैरिजन में जो रिसेंटली येस बैंक ऑलमोस्ट डूब ही गया था, उसका रेवेन्यू भी आप अगर देखोगे तो 2 से लेकर 3 बिलियन डॉलर के आसपास मिलेगा। तो यहाँ पर पाकिस्तान के लिए चिंता की बात यह है कि पहली बार है यूएसए ने जब ओपनली पाकिस्तान के सरकारी बैंक को यह कहा है कि आप लोग मनी लॉन्ड्रिंग के अगेंस्ट एक्शन नहीं ले रहे, आपकी बुक्स में कई हमको संदिग्ध बातें दिखी हैं, कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही है यहाँ पर, अभी के लिए तो हम ये पेनल्टी लगा रहे हैं, उसके बाद वार्निंग दे रहे हैं, अपने बैंक को ऑपरेट करने का सिस्टम ठीक कर दो, नहीं तो हम फर्दर एक्शन लेंगे आपके बैंक के अगेंस्ट। अब इसका रिलेशन एफएटीएफ से कैसे है? देखिए, याद रखिएगा एफएटीएफ दो चीज़ों पर फोकस करता है, एक तो आतंकवाद की फाइनेंसिंग पर, दूसरा मनी लॉन्ड्रिंग पर, जो काले धन को गलत तरीके से सफ़ेद किया जाता है उस प्रोसेस को रोकने का काम करता है एफएटीएफ। अभी रिसेंटली आपको पता होगा, न्यूज़ आई है कि इस बार भी पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से नहीं निकल पाया। अब देखिए, बात तो इंडिया में यहाँ पर ये हो रही है कि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में कब जाएगा। देखिए, ब्लैक लिस्ट में पाकिस्तान को भेजने से पहले एक केस बनाना पड़ेगा। ऐसे नहीं है कि सीधा हम उठा के फेंक सकते हैं पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में, उसके पीछे एक प्रॉपर प्रूफ चाहिए होगा, एक टाइमलाइन चाहिए होगी कि देखिए बहुत से इशूज आ रहे हैं, पाकिस्तान के बैंक्स में भी इशू है मनी लॉन्ड्रिंग का, टेरर फाइनेंसिंग का इशू और जगह भी आ रहा है, तो इनको ब्लैक लिस्ट में डालना होगा। तो यूएस ने ये प्रोसेस किक स्टार्ट कर दिया है। अब पाकिस्तान के ऊपर है यहाँ पर कि ये रेगुलरली यूएस के इंटरेस्ट के अगेंस्ट काम करते रहते हैं, तो डेफिनेटली मैं आपको बता रहा हूँ एक दो साल में, मैक्सिमम एक दो साल में पाकिस्तान बिल्कुल एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में पहुंच जाएगा। और वहां तक पहुंचाने से पहले जो पाकिस्तान के कई बैंक्स हैं ओवरसीज, ना सिर्फ यूएस में, कनाडा में, यूरोप में, वहां पे हो सकता है कि वेरियस कंट्रीज पाकिस्तान पर बहुत सारे फाइन लगा दे, पचास मिलियन, सौ मिलियन, डेढ़ सौ मिलियन के। ये सब फाइन्स पाकिस्तान पे भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि अभी के लिए पाकिस्तान की जो एम्बेसीज हैं अब्रॉड उनको भी ये प्रॉपरली फाइनेंस नहीं कर पा रहे। तो ओवरऑल मैं कहूँगा एक बार को इमरान खान ये विजिट कैंसिल कर देते, कहते कि मुझे कोविड हो गया है, खा-, खांसी आ रही है मुझे, एक बार को ना जाते रशिया में तो पाकिस्तान के लिए ज़रा सही होता। इस विजिट में फ़ायदा तो कुछ नहीं हुआ है, बस बिल बहुत बड़ा एक लग गया है। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी, एसएससी बैंक, सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, चूज करिए अपना एग्जाम। फॉर एग्जांपल अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं let's say for UPSC, click करिए यूपीएससी वाले लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे यूपीएससी का यूनिक कॉम्बो पैकेज, जिसके अंदर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर पाएंगे in a single purchase. Optional of course आपकी चॉइस का होगा, political science, history, geography, whichever you choose. और अगर आपके पास अभी टाइम है, अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, दो तीन साल का टाइम है, आराम से आप एक यूपीएससी का टाइम देना चाहते हैं दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के आसपास, तो जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो P D ten and the prices will start falling. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.
तो दोस्तों, प्रशांत जी जो वीडियो बनाते हैं वो बहुत ही जानकारी वाला, ऑथेंटिक और बिल्कुल आसान भाषा में समझाते हैं कि बॉस ये हुआ है और इसका जो असर है वो ऐसा होगा। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करिए और जानकारी भरे वीडियो देखते रहिए। अब आते हैं वीडियो के बाद जो मेरा रिएक्शन है।
रिएक्शन ये है कि अभी दो तीन दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था Defence Detective पे, वो भी पाकिस्तानी बड़े पॉलिटिशियन रहे हैं, पत्रकार भी थे, जान अचकजई, मतलब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में बड़ा उनका दखल है उनकी। उन्होंने ये बात कही थी इनके जाने के पहले इमरान खान के कि इट्स इल टाइम्ड विजिट, मतलब ये सही वक्त नहीं है इमरान खान के रशिया जाने का। और सारी वही वजह बताई थी कि भाई यूक्रेन पर रशिया हमला कर रहा है, पुतिन के पास इतना टाइम नहीं होगा कि वो आपके साथ बाकी चीजें डिस्कस करेंगे। अब चूंकि मीटिंग शेड्यूल्ड थी तो पुतिन ने मुलाकात कर ली, कोई बात नहीं। अगर रशिया से पाकिस्तान को कुछ मिल भी जाता है तो ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है कि भाई उनको जरूरत है, रशिया ने दे दिया, ये भी चलिए मान लिए, लेकिन अभी तक ऐसी कोई अनाउंसमेंट हुई नहीं। कर्ज के अलावा जो बात थी कि भाई गैस पाइपलाइन है, बाकी कॉपरेशन है, एनर्जी कॉपरेशन है, तो उस पर भी अभी तक कोई खबर नहीं आई है और कोई स्टेटमेंट दोनों देशों की तरफ से नहीं आई है। कल को हो सकता है कि आ जाए और हो सकता है कि नहीं भी आए, लेकिन नॉर्मली जो ऐसी स्टेटमेंट्स आती हैं वो मीटिंग के फौरन बाद आ जाती हैं, क्योंकि वो स्टेटमेंट्स करीब करीब तैयार होती हैं, बातचीत होती है, स्टेटमेंट्स ड्राफ्ट्स होती हैं, उनको क्लियर किया जाता है, स्टेटमेंट्स आ जाती हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब आते हैं कि भाई इमरान खान को ये सलाह किसने दी कि भाई आप ऐसे टाइम पर रशिया जाइए। तो इनके जो एनएसए हैं मोई साहब, मुझे लगता है कि ये उन्हीं की सलाह है। वैसे तो वो हैं, वो अमेरिकन सिटीजन है, उनके पास पाकिस्तानी नागरिकता भी है, शायद डुअल सिटीजनशिप है। तो भाई ये तो गजब की बात है कि अमेरिका का नेशनल आदमी, राष्ट्र, मतलब राष्ट्रीयता उसके बाद अमेरिकन है और वो पाकिस्तान का एनएसए बना हुआ है। खैर ये तो आईएसआई और बाकी लोग ज्यादा बेहतर तरीके से जानते होंगे क्यों बनाया हुआ है। अब आते हैं नुकसान जो पाकिस्तान का होने वाला है और होना स्टार्ट हो चुका है, और ये फौरी नहीं नुकसान नहीं है, ये अभी और नुकसान ऐसे होंगे और बहुत लंबे टाइम तक चलेंगे। मैं तब भी मैंने कहा था कि भाई आप देखिएगा यूएसए की तरफ से रिएक्शंस आएंगे और रिएक्शन आने शुरू हो गए हैं। वहां के विदेश मंत्रालय ने साफ कहा कि भैया हम देख रहे हैं, और देखिए अभी पचपन मिलियन डॉलर का जो है वो पेनल्टी डर गई, लग गई। सबसे पाकिस्तान के लिए जो डराने वाली बात है ना, मतलब डराने वाली इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर पाकिस्तान अगले दो साल चार साल बाद ब्लैकलिस्ट में चला जाता है तो यकीन मानिए पाकिस्तान के लिए इससे बुरा वक्त और कोई नहीं होगा। और मैं जानता हूं कि इन बातों को सुनने के बाद पाकिस्तान के लोग कहेंगे कि ये तो सब एंटी मुसलमान हैं, गैर मुस्लिम देश हैं, हमारे खिलाफ कर रहे हैं, हम तो कर ही रहे हैं कोशिश। कोशिश अगर आप कर रहे हैं तो आपके National Bank की सब्सिडरी बैंक वहां पे मनी लॉन्ड्रिंग में पाई गई है। ऐसा तो है नहीं कि ऐसे ही उठा के दे दिया होगा, पेनल्टी लगा दी होगी। उन्होंने सबूत इकट्ठा किए होंगे, सबूत बताए होंगे और वो सबूत एफएटीएफ में भी जाएंगे। अब आप कहेंगे कि वो गलत सबूत है, तो भाई आप या तो उसको चैलेंज कर लीजिए उन सबूतों को, आप चैलेंज नहीं कर पाएंगे। चैलेंज इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप में खामी है, आपका सिक्का खोटा है।
तो खोटे सिक्के के साथ आप ज्यादा दिन तक चल नहीं पाएंगे। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं कि अपने खोटे सिक्के को खरे सिक्के में बदलिए, साजिशें करनी बंद कीजिए। लेकिन कंट्रोल आपके हाथों में है नहीं। आप लोगों ने सांप पाल पाल के कंट्रोल अपने हाथ से गंवा दिए हैं। अभी एक ताजा वीडियो, अभी मतलब कल परसों का वीडियो आया है, उसको बीबीसी ने भी ट्वीट किया वो वीडियो, ये चमन बॉर्डर पे या कहीं पे भयंकर क्लैशेस हो गए तालिबान और पाकिस्तानी सेना के बीच, और उसमें दो लोग मारे भी गए हैं, आठ शायद जख्मी हुए हैं। तो आप लोग ये समझ नहीं रहे हो कि आप अब तक तालिबान को सपोर्ट कर रहे थे और जी तालिबान ने तो जीत लिया, पाकिस्तान तालिबान का दोस्त है, ये है। अब तालिबान उल्टा ही आपकी बैंड बजा रहा है, डूरंड लाइन मानने से उसने इनकार कर दिया है। लेकिन अब भी आप कहोगे कि नहीं नहीं वो तो छोटा मोटा होता चलता है। ये छोटी मोटी बात नहीं है, आप इस बात को समझिए, इसके भविष्य में असर और ज्यादा बड़े होने वाले हैं। आप अगर एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में चले गए तो यकीन मानिए जो आपकी आर्थिक हालात अभी है इसका सौ गुना ज्यादा बुरा होगा आपके साथ। आपके पास कमाई के साधन नहीं है, कर्जा आप बढ़ाते जा रहे हो, उसके बाद तो लोन मिलना भी, आईएमएफ से छोड़िए किसी से भी लोन मिलना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो बताइए सरकार आप चलाएंगे कैसे? अब आ, पाकिस्तान वाले कहते हैं कि जी सत्ताईस वो थे शर्तें थी, हमने छब्बीस मान ली। भाई बात इसकी नहीं कि छब्बीस मान ली, बात यह है कि आपने अपने सिस्टम को कितना सिक्योर किया और सत्ताईसवां पॉइंट भी क्यों नहीं माना। जब तक आप सब कुछ फुलफिल नहीं कर लोगे तब तक ऐसा ही चलता रहेगा। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि भाई सत्ताईसों पॉइंट मानने के बाद भी ऐसे, भाई तो जब अगर वो सत्ताईस पॉइंट आपने मान लिए लेकिन आपने वही काम करने के दूसरे रास्ते निकाल लिए। अब बताइए कि अगर National Bank of Pakistan, अगर एफएटीएफ की जो गाइडलाइंस थी उसके मुताबिक पाकिस्तान सरकार काम कर रही है, तो National Bank of Pakistan की जो ब्रांच यूएसए में है, न्यूयॉर्क में है, उसमें यह खामी कैसे पाई गई? और सबसे बड़ा मुद्दा है टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग का, तो कैसे खामी पाई गई? इट मींस कि आप लोग कर रहे हो, आप लोगों को लगता है कि भाई किसी की नजर नहीं जाएगी। भैया टेक्नोलॉजी इतनी जबरदस्त आगे बढ़ चुकी है कि आपके एक एक ट्रांजैक्शन पर नजर है और अमेरिका से आप बच नहीं सकते। अमेरिका सही वक्त का इंतजार कर रहा था और जैसे ही आप पीएम इमरान खान गए मॉस्को, उन्होंने धर के डाल दी पेनल्टी। और ये पहला कदम है एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट की तरफ बढ़ने का। अब पता नहीं पाकिस्तान के लोग कितना भरोसा करेंगे नहीं करेंगे, उनको लगेगा कि सारी दुनिया उनके खिलाफ साजिश रच रही है। मैं फिर कहता हूं कि आप गलत टाइमिंग, गलत टाइम पे गलत चीजें कर रहे हो, गलत कदम उठा रहे हो। यही आप इमरान खान का दौरा रशिया का अगर यूक्रेन पर जंग से बहुत पहले हो गया होता या जंग के दो चार महीने बाद अगर ये जाते तो ना यूएसए पूछने वाला था, कोई नहीं पूछने वाला था।
इसीलिए हो रहा है कि इल टाइम्ड, गलत वक्त पर गए और इसका खामियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा। भाई 30 साल तक आप अमेरिका की गोदी में बैठे रहे, वहां से हथियार लिए, एफ सिक्सटीन लिए, हेलीकॉप्टर्स लिए, पैसे लिए आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के नाम पे, अपनी अपनी जेबें भरी जनरलों ने और कर्नलों ने, पॉलिटिशियंस ने अपनी जेबें भरी। आम जनता को क्या मिला? महंगाई। न उन्हें यूरिया मिल रहा है, न उन्हें चीनी सस्ती मिल रही है, न पेट्रोल सस्ता मिल रहा है। डॉलर का रेट देखो आप, क्या हालत हो गई है आपकी। एक सौ सतहत्तर अठहत्तर रुपए, एक सौ अस्सी रुपए के करीब डॉलर पहुंच चुका है। और सबसे बड़ी बात, रूस और यूक्रेन की लड़ाई के बाद कच्चा तेल महंगा हो रहा है और कच्चे तेल के महंगे होने का सबसे बड़ा जो असर पड़ेगा वो पाकिस्तान पर पड़ने वाला है। तेल की कीमतें हो सकता है कि दो सौ रुपए लीटर पर पहुंच जाए, मैं आपको बता रहा हूं। अच्छा, इसी बीच भारत ने क्या किया? भारत को यह अंदेशा था तो भारत ने रशिया से आ, मतलब पीछे काफी लंबे वक्त के बाद क्रूड ऑयल की डील कर ली। आईओसी जो हमारी कंपनी है उन्होंने वहां पे डील कर ली क्रूड ऑयल की, और ठीक ठाक डील की है और सब सस्ते रेटों में की है। तो आप समझिए, आप में ये दूरदर्शिता आपके नेताओं में नहीं है। आपके पीएम को यह ख्याल नहीं है कि यूक्रेन से लड़ाई चल रही है और रशिया जो है वो 40 परसेंट नेचुरल गैसेस का भंडार है और बाकी सारी चीजें हैं उसके पास, पेट्रोलियम पदार्थ हैं, तो पहले तेल खरीद ले, कच्चे तेल की कीमतें बढ़ेंगी। लेकिन आप कर नहीं सकते क्योंकि आपके पास पैसे नहीं है। तो भारी मुश्किल में फंसने वाला है पाकिस्तान। तो जो लोग ये लग रहा है कि रशिया का ऐतिहासिक दौरा और ये दौरा ठीक है, जाना कोई बुराई नहीं है, लेकिन गलत टाइम पे गए, टाइमिंग गलत है। और आपने यूएसए को भी नाराज कर दिया, रशिया से भी कुछ ज्यादा कुछ मिला नहीं, और न, मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कुछ मिलेगा रशिया से। एक आध बिलियन डॉलर का लोन मिल भी गया तो मिल गया, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा, उतने से आपका काम होने वाला नहीं है। तो भैया इमरान खान ही बचाएं, अब तो इलेक्शन भी आने वाले हैं साल भर बाद, बाकी देखिए क्या होता है। जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।